आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर Mi के फ़ोन में आपको प्रॉब्लम आ रही है, आपके यहाँ पर डायलर में कॉल लॉग्स यानी कि रीसेंट कॉल्स शो नहीं होते हैं, यहाँ पर अगर आपको कोई कॉल करता है या फिर आप किसी को कॉल कर रहे हैं तो वो आपके कॉल लॉग्स में शो नहीं होता है। तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अपने फ़ोन में आप सेटिंग्स को सबसे पहले ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स के नाम से। आप सेटिंग्स में आकर सर्च कर सकते हैं, नहीं तो आपको नीचे की तरफ आकर मिल जाएगा। तो ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा और एक ऑप्शन आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन शो हो जाएंगे। तो आपको यहाँ पर अब सर्च करना है अपने फ़ोन का डायलर। जैसे कि हमारे फ़ोन में गूगल डायलर दे रखा है तो आपको फ़ोन के नाम से मिलेगा, आप ऊपर सर्च कर सकते हैं। फ़ोन ऑप्शन पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज। स्टोरेज पर क्लिक करके क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करिए और ये करने से आपका कोई कॉन्टैक्ट डिलीट नहीं होगा, कोई डेटा डिलीट नहीं होगा। तो उसके बाद ओके करिए, बैक आइए। यहाँ पर ऐप परमिशन पर क्लिक करके आपको चेक करना है कॉल लॉग्स की परमिशन अगर आपकी यहाँ पर डिनाई रहती है, इस टाइप से आपको कॉल लॉग्स की परमिशन डिनाई में शो होती है, तो इस पर क्लिक करके अलाउ ऑप्शन पर क्लिक करके बैक आ जाइए। और उसके बाद आपको यहाँ पर फिर से बैक आकर एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके कर दीजिए और उसके बाद बैक आ जाइए। यहाँ पर उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा फ़ोन सर्विस। फ़ोन सर्विस पर क्लिक करिए, फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, ओके करिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करके यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा करिए, ओके करिए। और ये सब सेटिंग्स कंप्लीट करने के बाद आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है और आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। कॉल लॉग्स अब आपके फ़ोन में शो होने लग जाएगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।